नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, RRB NTPC और Group D के लिए जो हम 100 अति संभावित प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट किए हुए हैं, उसके भाग तीन को आज हम कवर करेंगे। इससे पहले हमने भाग दो अपलोड कर दिया था। भाग एक में हमने जो है जीव विज्ञान के 100 प्रश्नों को कवर कराया था, जो कि अति संभावित प्रश्न थे। और भाग दो में हमने जो है 100 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को रसायन विज्ञान के कवर करा दिया था। और आज का जो तीसरा भाग भाग हमारा है, इस भाग में हम 100 अति संभावित प्रश्नों को कवर करेंगे, जो कि आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित होंगे। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि जो 100 अति संभावित प्रश्न है आधुनिक भारत के इतिहास के, इस वीडियो में हमने कौन कौन से प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है आधुनिक भारत के इतिहास से रिलेटेड। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो वन लाइनर्स के फॉर्म में ये सभी प्रश्न होंगे। जल्दी जल्दी से इन प्रश्नों को हम वन बाई वन करके कवर करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न हमारा है, क्या कह रहा है, दिल्ली में किसके राजकीय प्रवेश के समय जो है बम फेंका गया था? तो दिल्ली में जब लॉर्ड हार्डिंग आया था तो उसके राजकीय प्रवेश के समय जो है बम फेंका गया था। तो राइट आंसर आपका जाएगा लॉर्ड लॉर्ड हार्डिंग के समय जो है जब यह दिल्ली में आ रहा था तो उसके राजकीय प्रवेश के समय जो है बम फेंका गया था। अगला प्रश्न हमारा है, साइमन कमीशन का औपचारिक नाम क्या था? तो साइमन कमीशन का औपचारिक नाम था इंडियन स्टैट्यूटरी कमीशन, तो इसे भी आप ध्यान रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, 1907 में सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो 1907 का जो सूरत अधिवेशन हुआ था तो रास बिहारी बोस ने जो है 1907 के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। तथा यह जो सूरत का अधिवेशन था अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कांग्रेस जो थी उसका जो विभाजन था दो दलों में हो गया था, नरम दल और गरम दल। कांग्रेस का जो विभाजन था नरम दल और गरम दल में हो गया था इसी अधिवेशन में, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसी कारण से जो है 1907 का जो सूरत अधिवेशन था कांग्रेस का, यह फेमस है। इसकी अध्यक्षता जो है रास बिहारी बोस ने की थी। अगला प्रश्न हमारा है, गोपाल कृष्ण गोखले के गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस में किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो 1905 का जो बनारस में अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, उसकी जो अध्यक्षता है वह गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी, तो आप इसे याद देखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, पुस्तक तुहफात उल मुहाउद्दीन किसके द्वारा लिखी गई थी? तो यह जो पुस्तक है यह लिखी गई थी राजा राम मोहन राय के द्वारा, जो ब्रह्म समाज की स्थापना है इन्हीं के द्वारा की गई थी। तथा भारत में सती प्रथा का जो अंत है इसके लिए इन्होंने बहुत अधिक कार्य किया था। तथा ये जो राजा राम मोहन राय थे इनको जो है भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है। आप याद देखिएगा, भारत में जो है पुनर्जागरण का जो जनक है वह इन्हीं राजा राम मोहन राय को ही माना जाता है। अगला इंपॉर्टेंट है, तिलक और एनी बेसेंट की लीग को किस वर्ष एक में मिला दिया गया था? तो तिलक आपको पता होगा, बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट इन दोनों के द्वारा जो है अलग अलग लीग की स्थापना की गई थी तथा इन दोनों लीग को आपस में मिलाकर 1918 में एक कर दिया गया था। तो राइट आंसर आपको हो जाएगा 1918 में। अगला प्रश्न हमारा है, प्रथम बार जो है स्वराज शब्द का जो व्यक्ति मतलब उल्लेख है किस अधिवेशन में कांग्रेस से किया गया था?
तो कांग्रेस का जो कलकत्ता का अधिवेशन हुआ था 1906 में, इस अधिवेशन पहली बार जो है स्वराज्य शब्द का उल्लेख किया गया था तथा कांग्रेस का जो उन्नीस सौ उनतीस में अधिवेशन हुआ था लाहौर में, आप ध्यान दीजिएगा, जब कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस में अधिवेशन लाहौर में हुआ था तो उस अधिवेशन में जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो है पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। जब उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का जो अधिवेशन था लाहौर में हुआ था, उस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा तथा इसी अधिवेशन में उन्नीस सौ उन्नीस को अधिवेशन में ही जो है उन्नीस सौ उनतीस के जो है पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। तो आप इसे याद देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है अधिवेशन अधिवेशन कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का, यह लाहौर में हुआ था तथा इसमें जो है पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। अगर पूर्ण स्वराज पूछे तो आपका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन। अगर सिर्फ स्वराज शब्द का जो पहली बार इस्तेमाल था किस अधिवेशन में किया गया था तो उसका आंसर आपका हो जाएगा कलकत्ता अधिवेशन 1906। तो दोनों अलग अलग है, केवल अगर स्वराज शब्द पूछे तो राइट आंसर आपका हो जाएगा 1906 कांग्रेस अधिवेशन। अगर पूर्ण स्वराज की मांग पूछ ले तो आपका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर का अधिवेशन हुआ था उसमें जो है पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। अगला प्रश्न हमारा है, जब तक महिलाओं पर अत्याचार चलता रहेगा तब तक भारतीय पुरुषों का यह अधिकार नहीं कि वे भारत के शासन का प्रबंध अपने हाथों में लें। यह जो फेमस कथन था कहा गया था वेब मिलर के द्वारा। अगला प्रश्न हमारा है, भगत सिंह का स्मारक किस जगह बना हुआ है? तो भगत सिंह का स्मारक बना हुआ है फिरोजपुर में। तो आप इसे याद रखिएगा, फिरोजपुर में जो है भगत सिंह का स्मारक बना हुआ है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, मुस्लिम लीग ने जो है मुक्ति दिवस कब मनाया था? तो 22 दिसंबर सन उन्नीस सौ उनतालीस को जो है मुस्लिम लीग और जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे इन्होंने मिलकर जो है मुक्ति दिवस मनाया था। क्यों मनाया था? क्योंकि जो है कांग्रेस जो मंत्रिमंडल थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, इसी कारण से जो है 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जो है मुस्लिम लीग के द्वारा जो है मुक्ति दिवस मनाया गया था। अगला प्रश्न हमारा है, बापू माई मदर संस्मरण किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसको लिखा है मनुबेन ने। मनुबेन जो है गांधी जी की पोती थी। अगला प्रश्न हमारा है, पुस्तक the native state of India के लेखक कौन है? सर ली वार्नर। आप याद देखिएगा, एक पुस्तक है the native state of India, इसके लेखक हैं सर ली वार्नर। अगला प्रश्न हमारा है, नमक सत्याग्रह के दौरान जो है गांधी जी को गिरफ्तार होने के बाद, मतलब गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद जो है उस सत्याग्रह का जो नेतृत्व है किसने किया था? तो अब्बास तैयब जी ने सत्याग्रह का नेतृत्व किया था, नमक सत्याग्रह का, जब गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था। अगला प्रश्न हमारा है, जो काम पचास हजार हथियारबंद सिपाही न कर सके वह काम गांधी जी ने अकेला कर दिया, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो लॉर्ड माउंटबेटन के द्वारा यह कथन किया गया था कि जो काम पचास हजार हथियारबंद सिपाही नहीं कर पाए वह काम गांधी जी कर गए। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, पुस्तक समाजवाद ही क्यों किसके द्वारा लिखी गई है?
तो यह जो फेमस बुक है समाजवाद ही क्यों, इसको लिखा है जयप्रकाश नारायण ने। तो राइट आंसर आपका जाएगा जयप्रकाश नारायण। तथा ये जो जयप्रकाश नारायण थे इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका लिखा निभाई थी किसमें? भारत छोड़ो आंदोलन के समय। आप याद देखिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो है इन्होंने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, विनोबा भावे पहली बार किस आंदोलन के दौरान गिरफ्तार हुए थे? तो विनोबा भावे जो है पहली बार सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान गिरफ्तार हुए थे। तो आप याद देखिएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। अगला प्रश्न हमारा है, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने वकालत छोड़ दी थी? तो असहयोग आंदोलन के दौरान जो है चितरंजन दास ने वकालत छोड़ दी थी। जो असहयोग आंदोलन था 1 अगस्त 1920 को शुरू हुआ था। अगला प्रश्न हमारा है, गदर पार्टी की स्थापना कब की गई थी? तो गदर पार्टी की स्थापना की गई थी 1913 ईस्वी में। अगला प्रश्न हमारा है, 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट का अन्य नाम क्या था? तो 1909 का इंडियन काउंसिल जो एक्ट था इसका अन्य नाम था मार्ले मिंटो सुधार। आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय भारत का वायसराय था लॉर्ड इरविन। आप इसे याद देखिएगा, जब सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था तो उस समय भारत का वायसराय था लॉर्ड इरविन। अगला प्रश्न हमारा है, अखिल भारतीय राजनीति में गांधी का पहला कदम कहाँ से माना जाता है? तो पूरे ऑल ओवर इंडिया की राजनीति में जो है महात्मा गांधी ने पहली बार कदम रखा था रॉलेट सत्याग्रह के दौरान, यानी कि रॉलेट एक्ट जब लाया गया था, जब अंग्रेजों के द्वारा रॉलेट एक्ट लाया गया था, उसी के विरोध में जो सत्याग्रह स्टार्ट हुआ था, तो पूरे ऑल इंडिया लेवल पर जो है राजनीति में कदम रखा था इसे महात्मा गांधी ने। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, किस एक आंदोलन के दौरान गांधी विवाहों का आयोजन हुआ? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो है गांधी विवाहों का आयोजन किया गया था, तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, भारत में 1918 में प्रथम मजदूर संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो भारत में 1918 में जो है प्रथम मजदूर संघ की स्थापना वीपी वाडिया के द्वारा की गई थी, तो आप इसे याद रखिएगा वीपी वाडिया। अगला प्रश्न हमारा है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की जो स्थापना यह की गई थी गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। तो राइट आंसर आपका जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। अगला प्रश्न हमारा है, साइमन कमीशन भारत कब आया? तो 3 फरवरी 1928 को जो है साइमन कमीशन भारत आया था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, साइमन कमीशन जो था यह भारत आया था 3 फरवरी 1928 को, तथा इसी साइमन कमीशन का विरोध करते समय जब यह भारत आया था 3 फरवरी 1928 को, तो इसके विरोध, इसका विरोध करते समय जो है लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न हमारा है, अखिल भारतीय किसान सभा का पहला आंदोलन कहाँ हुआ था? तो अखिल भारतीय किसान सभा का जो पहला आंदोलन था यह हुआ था लखनऊ में, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा लखनऊ। अगला प्रश्न हमारा है, अठारह में नेरिट नेटिव मैरिज एक्ट पारित कराने में प्रमुख भूमिका किसकी थी? तो अठारह का जो नेटिव मैरिज एक्ट पारित हुआ था उसको पारित कराने में जो महत्वपूर्ण भूमिका थी वह निभाई थी केशव चंद्र सेन ने। तो राइट आंसर आपका जाएगा केशव चंद्र सेन। अगला प्रश्न हमारा है, किसने भारत विभाजन को एक विश्वासघातपूर्ण कार्य कहा था? तो भारत विभाजन को एक विश्वासघातपूर्ण कार्य कहा था खान अब्दुल गफ्फार खान ने। इनको जो है सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है, इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। जो खान अब्दुल गफ्फार खान थे इनका उपनाम था सीमांत गांधी। अगला प्रश्न हमारा है, किसने ए यो ए ओ ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा? तो गांधी जी ने जो है ए ओ ह्यूम को जो है कांग्रेस का पिता कहा था। अगला प्रश्न हमारा है, विदेश में सर्वप्रथम तिरंगा फहराने का श्रेय किसको जाता है? तो मैडम भीकाजी कामा को जो है विदेश में सर्वप्रथम तिरंगा फहराने का श्रेय जाता है। इन्होंने 1907 में जर्मनी के स्टुटगार्ट में जो है भारत का तिरंगा लहराया था। अगला प्रश्न हमारा है, लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? तो श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा जो है लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना की गई थी। आप ध्यान दीजिएगा, लंदन में जो है इंडिया हाउस की जो स्थापना है श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा की गई थी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया कौन सा आंदोलन था? तो किसानों के द्वारा जो है प्रतापगढ़ जिले में जो आंदोलन चलाया गया था उसको नाम दिया गया था नाई धोबी बंद। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, जो किसानों के द्वारा प्रतापगढ़ जिले में आंदोलन चलाया गया था उसको नाम दिया गया था नाई धोबी बंद। अगला प्रश्न हमारा है, यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तक कौन था? तो यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तक कौन था? तो हेनरी विवियन डेरोजियो। आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, वाराणसी में प्रथम संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो बनारस यानी कि वाराणसी में सर्वप्रथम जो संस्कृत विश्वविद्यालय था इसकी स्थापना की गई थी जोनाथन डंकन के द्वारा। किसके द्वारा? तो जोनाथन डंकन के द्वारा जो है वाराणसी में प्रथम संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न हमारा है, समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटाने का श्रेय किसको जाता है? तो समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटाने का जो श्रेय है यह चार्ल्स मेटकाफ को जाता है। तो राइट आंसर आपका जाएगा चार्ल्स मेटकाफ। अगला प्रश्न हमारा है, अंग्रेजों व फ्रांसीसी के मध्य वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? तो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य जो है वांडीवास का जो फेमस युद्ध था लड़ा गया था 1760 में, तथा यह एक निर्णायक लड़ाई थी जिसने फ्रांसीसियों की किस्मत किस्मत का फैसला किया तथा इसमें जो है फ्रांसीसी जो है बुरी तरह से पराजित हुए तथा अंग्रेजों का जो दबदबा था पूरे भारत पे बढ़ गया था। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, इस वांडीवास की लड़ाई में जो है फ्रांसीसियों की बुरी तरह से हार हुई थी। कलकत्ता नगर की नींव किसने डाली थी? तो कलकत्ता नगर की जो नींव थी डाली गई थी जॉब चार्नॉक के द्वारा, यानी कि ऑप्शन जो इसका सही, इसका आंसर क्या हो जाएगा, जॉब चार्नॉक। अगला प्रश्न हमारा है, दिल्ली में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया?
तो दिल्ली के, दिल्ली में जो स्वदेशी आंदोलन चलाया गया था उसका जो नेतृत्व है यह किया गया था सैयद शहीद हैदर रजा के द्वारा। किसके द्वारा? तो दिल्ली में स्वदेशी आंदोलन का जो नेतृत्व यह किया गया था शहीद मतलब शहीद हैदर रजा के द्वारा। यह जो स्वदेशी आंदोलन था इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो बंगाल विभाजन के दौरान जो है, बंगाल विभाजन के दौरान जो है इस आंदोलन को शुरू किया गया था, स्वदेशी आंदोलन को, जिसे भी आप ध्यान दीजिएगा। मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय थे विनोबा भावे। अगला प्रश्न हमारा है, भारतवर्ष का सर्वप्रथम किसान आंदोलन कौन सा था? तो भारतवर्ष का जो पहला किसान आंदोलन था वह था बिजौलिया आंदोलन। अठारह में जो है मेवाड़ के किसानों के द्वारा यह आंदोलन चलाया गया था, बिजौलिया आंदोलन, तथा यह भारतवर्ष का सर्वप्रथम किसान आंदोलन था। अगला प्रश्न हमारा है, कॉर्नवालिस के द्वारा जो अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की गई थी, यह अस्थायी बंदोबस्त जो था परमानेंट सेटलमेंट जिसको इंग्लिश में कहते हैं हम, यह कब लागू किया गया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा जो है परमानेंट सेटलमेंट यानी कि अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की गई थी सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। अगला प्रश्न हमारा है, भोपाल गैस हत्याकांड कब हुआ था? तो दो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को जो है भोपाल गैस हत्याकांड हुआ था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हमारे साथ <clears throat> हमारे साथ नहीं, जो हमारे साथ नहीं है वह हमारे विरुद्ध है, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो जो हमारे साथ नहीं है वह हमारे विरुद्ध है, यह कहा था एडोल्फ हिटलर ने। अगला प्रश्न हमारा है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसके द्वारा पारित किया गया था? तो यह जो एक्ट था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, यह पारित किया गया था लॉर्ड लीटन के द्वारा। तो राइट आंसर आपका जाएगा लॉर्ड लीटन। अगला प्रश्न हमारा है, भारत में ब्रिटिश आयातों पर दी जाने वाली विशेष रियायत जो थी उसको किस नाम से जाना जाता था? तो भारत में जब ब्रिटिश ब्रिटिशों के द्वारा जो आयात किया जाता था, उन आयातों पर जो रियायत दी जाती थी तो उन रियायतों को कहा जाता था इंपीरियल प्रेफरेंस। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, भारत में ब्रिटिश आयातों पर दी जाने वाली विशेष रियायतों को जो है इंपीरियल प्रेफरेंस के नाम से जाना जाता था। अगला प्रश्न हमारा है, महाप्रयाण घाट किसकी समाधि है? तो यह जो महाप्रयाण घाट है यह समाधि है राजेंद्र प्रसाद की। अगला प्रश्न हमारा है, कांग्रेस के लोग पदे पदों के भूखे हैं किसने कहा था? तो कांग्रेस के लोग पदों के भूखे हैं ये किसने कहा था? तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा था कि कांग्रेस के जो लोग हैं वे पदों के भूखे हैं। अगला प्रश्न हमारा है, करजन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? तो लॉर्ड कर्जन के प्रशासन की जो तुलना थी औरंगजेब से की थी गोपाल कृष्ण गोखले ने, तथा लॉर्ड कर्जन के समय ही जो है बंगाल का विभाजन किया गया था। अगला प्रश्न हमारा है, गांधी जी के किस पुत्र ने सी राजगोपाली की पुत्री लक्ष्मी से विवाह किया था? तो गांधी जी के जो पुत्र थे देवदास, इन्होंने सी राजगोपालाचारी की पुत्री लक्ष्मी से विवाह किया था। इनकी पुत्री जो थी सी राजगोपालाचारी लक्ष्मी, उससे विवाह किया था गांधी जी के पुत्र ने। अगला प्रश्न हमारा है, किसने गांधी जी को लिखित भाषण देने की सलाह दी थी? <clears throat> तो फिरोज शाह मेहता ने जो है गांधी जी को लिखित भाषण देने की सलाह दी थी। अगला प्रश्न हमारा है, तुम पहले एक भारतीय हो बाद में मुसलमान हो, यह कथन किसने कहा था? तो मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था तुम पहले एक भारतीय हो फिर बाद में मुसलमान हो। अगला प्रश्न हमारा है, अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की अनुमति किसने प्रदान की थी? तो अंग्रेजों को जो है बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की जो अनुमति है प्रदान की थी फर्रुख सियर ने। फर्रुख सियर ने जो है अंग्रेजों को जो है बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की अनुमति दी थी। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने टोटल बावन प्रश्नों को कवर कर लिया है और बाकी के जो प्रश्न होंगे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अभी वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो बाकी के जो प्रश्न होंगे उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.